स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल CameraTuesday में। आज हम आप सभी लोगों से बात करेंगे myth busting about Resolution. ये Resolution का भी हल्ला बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो Resolution को अच्छे से समझते हैं। तो अभी आप लोग देख रहे होंगे Hype हो रहा होगा, मतलब अभी पिछले कुछ साल से ऐसा हो गया कि फ़ोन में 100 मेगापिक्सल आ रहा है। वीडियो camera सब अभी जो रिलीज़ हो रहा है, चाहे ब्लैक मैजिक कर लीजिए, चाहे आप पॉकेट एक्शन camera सब लीजिए, ये सब देखिए 18K तक पहुँच जा रहा है। एक्शन camera 6K 8K दे रहा है। और आईमैक्स का जो लोग हल्ला करते रहते हैं फिल्म वाला, आईमैक्स का जो स्टैम्प नहीं, आईमैक्स फिल्म camera जो है वो 20K से ऊपर है। ये camera भी बहुत Hype में चल रहा है, nine X seven digital camera है जो क्लेम करते हैं कि मतलब वो आईमैक्स लेवल का है। तो बहुत हल्ला चल रहा है, आप देख रहे हो हर जगह ये के कुछ ज़्यादा अब बहने लगा है। मतलब कि शुरू शुरू में सब चीज़ लॉजिकल था कि मतलब हम लोग स्टार्ट किए थे थ्री सिक्सटी पी या फोर एटी पी से कहिए, फिर फुल एच डी गए, वो काफ़ी बड़ा जंप था। मतलब आपको मैं मतलब 2005 के आसपास का डिजिटल वीडियो देखना वर्सेस 2010 का डिजिटल ये फुल एच डी देखना बहुत बड़ा अंतर था। वो सबसे बड़ा जंप था। मतलब जो आप वी सी आर से ये पहुंच गया प्रॉपर ब्लू-रे में, वो बहुत बड़ा जंप था। फिर फुल एच डी से फोर के में हम लोग कूदे। फोर के बहुत तुरंत नहीं आया, धीरे धीरे। अभी भी बहुत लोगों का कंप्यूटर मॉनिटर फोर के नहीं है, तो फोर के थोड़ा आने में टाइम लगा। लेकिन बात है कि फोर के से एट के बहुत ज़्यादा डेटा खाने लगता है। मतलब कि फुल एच डी से जैसे हम लोग फोर के में गए, हमारा मेमोरी भी बढ़ गया, लेकिन मेमोरी का बढ़ने का स्पीड नहीं मैच कर रहा है कि आप फोर के से एट के में चल जाएं। और बहुत सारा और चीज़ भी नहीं उतना कर, जैसे फोर के पे ही अगर camera ओवर हीट हो रहा है, एट के में तो उड़ जाएगा। तो ये सब के कारण थोड़ा हम लोग को बीच में कुछ चाहिए था कि फोर के से एट के, जो कि मतलब प्रॉपर फोर एक्स जंप होता है, आप हमेशा फोर एक्स चाहोगे। जैसे फुल एच डी लीजिएगा, उसको अगर फोर के कीजिएगा तो यानी हर पिक्सल चार पिक्सल की जगह खाएगा। उल्टा भी आप कर सकते हैं कि फोर के फुटेज है, उसे फुल एच डी करना है, आराम से चार पिक्सल लीजिए, उसे एक पिक्सल में एवरेज कीजिए, काम खत्म। ये स्केलिंग दोनों तरफ, नीचे से बड़ा करना, ऊपर से नीचे करना। इसीलिए इसीलिए टीवी है कभी भी ऊटपटांग Resolution में नहीं आएगा, वो आएगा फोर के में या एच डी में। तो यहाँ तक तो सही था, लेकिन फोर के से जैसे ऊपर गए वहां पे बैंड बज गई कि बोलने का तो आप बोल दो, बनाने का एट के टीवी बना दो, लेकिन एट के शूट कैसे करोगे? और एट के का मतलब समझ रहे, बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। तो हिसाब ये कंपनी ट्रिक करने लगी, बीच में निकालने लगी, जो कि एक्चुअली नहीं निकलना चाहिए था कि आपका सिक्स के है, फाइव पॉइंट टू के है, सिक्स पॉइंट फोर, ये क्या है, कुछ नहीं है, क्योंकि अब आप स्केल करने में फंस रहे हो, तो अब उसको बहुत ज़्यादा कंप्यूटेशन करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते, बट फचांग है। कहाँ पहले एकदम सिंपल मैथमेटिकल था, चार पिक्सल लो, उसका एक एवरेज निकालो, आगे बढ़ो। अब है कि भैया साढ़े तीन पिक्सल लो, उसको मैथमेटिकली चार पिक्सल तक स्ट्रेच करो, फिर उसका एवरेज निकालो, फिर करो। तो ये आपको इसीलिए इस तरह का ऊटपटांग Resolution मिलेगा कि फोर के एट के की जगह पे आपको ट्वेल्व के, एटीन के, सिक्स के, सिक्स पॉइंट सेवन के, ये सब ऊटपटांग नंबर इसीलिए आ रहा है। और नाइन पॉइंट सेवन थैंकफुली ये camera कंपनी तो मुँह ही नहीं खोल रही है के कितना है।
तो ये Hype अभी आप देख रहे होंगे। और आईमैक्स अगर आपको समझना चाहते हैं ना, तो ये समझिए कि नॉर्मल 35 मिलीमीटर फिल्म फॉर्मेट जो होता है वो आपके camera रोल में होता है ना, एग्जैक्टली वही है, बस उसको ऐसे कर दीजिए। रोल ऐसे चलता है ना, मतलब आपका हॉरिजॉन्टल चलता है, वर्टिकल चलाइए तो फ्रेम छोटा हो जाएगा, तो वो फ्रेम हुआ आपका सिनेमा, मतलब जो आप सिनेमा में देखते हैं। लेकिन उसका बड़ा भाई भी आता है जिसे हम लोग कहते हैं 70 मिलीमीटर, ये मतलब आदम जमाने का आईमैक्स है। ये आप जैसे देखते होंगे planet planet of the ape 2001, ये सब जो बड़ी बड़ी पिक्चर होती थी वो सबको उसमें शूट किया जाता था, काफ़ी बड़ा फिल्म होता था। अब रहा बात कि वो फिल्म जो है वो उल्टा आप कर दिया, अब वो वर्टिकल चल रहा है उसे हॉरिजॉन्टल कर दीजिए। तो इसीलिए 70 मिलीमीटर बोलने से आप नहीं बोल सकते आईमैक्स, आपको बोलना पड़ेगा 70 मिलीमीटर 5 परफोरेशन, यानी जो चक्का चलता रहता है जिसको घुमाने के लिए जो छेद रहते हैं वो 5 छेद एक फ्रेम में है, तो उसे हम लोग कहेंगे नॉर्मल 70 मिलीमीटर। वहीं पे 15 है, यानी कि अब आप हॉरिजॉन्टल चला रहे हैं तो वो हो जाता है आईमैक्स। तो आप देख सकते हैं सरफेस फिल्म का जो विड्थ है उतना ही है, लेकिन उसको यूज कैसे कर रहे हैं वो बहुत बड़ा है। इसीलिए आईमैक्स का सरफेस एरिया यानी कितना स्क्वायर मिलीमीटर आपके पास है वो बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। फिल्म में इससे ज़्यादा बड़ा मतलब आता है, ऐसा नहीं कि नहीं आता, लेकिन इससे ज़्यादा बड़ा कोई स्टैंडर्ड नहीं है, मतलब ये काफ़ी बड़ा है, इससे ऊपर मत जाओ। और ये दोनों के बीच में एक फॉर्मेट है जो इंजीनियरिंग 70 मिलीमीटर कहा जाता है, जो अपोलो मिशन के टाइम में एक कंपनी ट्राई की थी कि वो बनाने से सोचे थे पिक्चर बनाएंगे उससे, तो अपोलो का एक्चुअल आईमैक्स ग्रेड का शूट किया हुआ है, क्योंकि वो इससे थोड़ा बड़ा था, वो स्क्वायर फ्रेम लेते, इंजीनियरिंग camera था, तो काफ़ी अच्छा फुटेज है। उसको बाद में रिलीज़ किया गया अपोलो 11 करके, अपोलो 11 की 9 मतलब रिलीज़ किया गया है पिक्चर, आप देख सकते हैं। नील आर्मस्ट्रॉन्ग और पूरा जितना भी चीज़ ग्राउंड में शूट है ओरिजिनल फुल आईमैक्स क्वालिटी में है, देखिएगा बेमिसाल लगे, ऑलमोस्ट इस साइज का था। तो Hype बहुत देख रहे हैं, बोल रहे हैं मोबाइल फोन में 100 मेगापिक्सल, शुरू शुरू में कुछ दिन पहले तक 24 मेगापिक्सल, मेरा जो सबसे पहला अच्छा एक्सपीरियंस था मोबाइल camera का वो 3.2 मेगापिक्सल का था। अभी जिस स्पीड से चल रहा है कुछ दिन के अंदर 200 मेगापिक्सल आ जाएगा। तो ये तो Hype आपको दिख रहा है, हर जगह मार्केटिंग में हो रहा है। बोल रहे हैं ब्लैक मैजिक एक तो पहले ही बहुत हल्ला किए थे और अभी फिर 18 के उतार दिया, तो ये हो क्या रहा है? तो इसको अच्छे से साइंटिफिकली समझते हैं। तो अब यहाँ पे सबसे पहले आपका camera में क्या होता है, लेंस। बाकी सारा चीज़ बाद में आएगा, लेंस सबसे पहले आता है, ठीक है। तो यहाँ पे समझिए लाइट जो है, यानी कि जिसे हम लोग वेवलेंथ कहते हैं, जिसे फोटॉन्स कहते हैं, इसे किसी चीज़ के थ्रू जाना पसंद नहीं है। मतलब आपका ग्लास है, लाइट उससे जाना नहीं पसंद करता है। कितना भी आप फायदा वो कर लीजिए, लाइट को फंडामेंटल लेवल पर यानी कि फिजिक्स लेवल पे नहीं पसंद है किसी चीज़ के आर पार जाना, उसको नहीं पसंद है। आप जबरदस्ती कर रहे हो उसके साथ, उसको नहीं पसंद है। तो ये फंडामेंटल है। तो अब होता क्या है, जब लाइट अंदर आप घुसेड़ी देते हो क्या होता है, वो होता है डिस्पर्शन, यानी कि जितने एटम्स भिड़ा है, जरूरी नहीं है कि क्रिस्टल लैटिस एकदम परफेक्टली अलाइन हो, बहुत सारा फोटोन इधर उधर निकल जाएगा। फिर स्कैटरिंग भी होगा, डिस्पर्शन भी होगा। और इसीलिए आप देखिए कि जो सिनेमा लेंस का हम लोग बात करते हैं, एपर्चर में नहीं बात किया जाता, उसको टी स्टॉप में बात करते हैं। यानी कि एपर्चर लीजिए और मैथमेटिकली, तो आपको पता है मैथ एपर्चर एक मैथमेटिकल नंबर है, एफ कितना पॉइंट, एफ टू पॉइंट एट, वो मैथमेटिकल नंबर है, लेकिन एक्चुअली कितना ट्रांसमिट कर रहा है, तो हम लोग ट्रांसमिशन में बात करते हैं। तो इसीलिए आपको सिनेमा लेंस में टी स्टॉप लोग बताएंगे कि भैया इतना ट्रांसमिट हो रहा है, वो मतलब समझिए ऑप्टिकल एनर्जी की बात हो रही है। तो ये समझिए हमेशा लेंस के थ्रू अगर आप गुजरोगे हमेशा वो एनर्जी लॉस करेगा।
गुजरने से। तो आपका स्कैटरिंग होगा, डिस्पर्शन होगा, एब्जॉर्प्शन होगा। तो लेंस के आगे आप 100 वाट का बल्ब लगाते हैं तो लेंस के दूसरे तरफ कितना भी कर लीजिए 80 के आसपास ही मिलने वाला है, 100 तो 100 नहीं जाएगा। तो काफ़ी एनर्जी भी लॉस होता है। तो ये सब फिजिक्स लेवल पे, इसे नहीं छेड़ा जा सकता। ये होगा मॉडर्न technology होगा, हर सही होगा, दीर्घाई होगा, कुछ नहीं। ये सब लॉ ऑफ फिजिक्स लेवल पे इसे नहीं छेड़ा जाता। ये 1980 में भी यही था, 1850 में भी वही था, अभी भी वही है और कल भी वही रहेगा। और अब रहा बात कि जब आप लेंस को इस्तेमाल करते हैं तो उसमें फंडामेंटल यानी फिजिक्स लेवल पे बहुत सारा इशू आता है। स्कूल में क्लास 8 और 10 में हम लोग बनाते थे लेंस का ड्राइंग कि ऐसा लाइन आया, ऐसे ऐसे आप लोग किए होंगे, लेकिन बात है वो काफ़ी टू डायमेंशनल है और वो ऑलमोस्ट सिमुलेट कर रहा है मोनोक्रोमैटिक लाइट का यानी लेजर लाइट का। लेकिन अगर आप रियल लाइफ में फोटो खींचते हैं तो आप देखते हैं उसमें कलर होता है। तो कलर क्या होता है कि जैसे वो लेंस से गुजरता है वो घुस जाता है, जिसमें हम लोग कहते हैं ये आपका एबरेशन में क्रोमैटिक एबरेशन। तो ये क्यों हो रहा है? आप लेंस का एक सेक्शन लीजिए, उसमें जूम कीजिए, उसको कट कीजिए, वो कैसा दिखेगा? पिरामिड जैसा, यानी कि एक आपको प्रिज्म जैसा दिखेगा। तो लाइट जा रहा है, प्रिज्म में मुड़ रहा है, क्या होगा आउटपुट? रेनबो बन जाता है। इसीलिए आपका ये क्रोमैटिक एबरेशन होता है। हर ऑब्जेक्ट का एजेस जो है वहाँ पे आपको हमेशा ऊटपटांग कलर दिखने लगेगा, थोड़ा सा पर्पल, थोड़ा सा व्हाइट। वो इसलिए हो रहा है कि लाइट के अलग अलग फुट ये जो वेवलेंथ है वो पहले फोल्ड हो जा रहा है, कुछ बाद में फोल्ड हो रहा है। मतलब आपका रेड, ये रेड दूर चला जा रहा है, ब्लू पहले ही फोल्ड हो जा रहा है, दोनों कलर अलग हो जा रहे हैं। मतलब बेसिकली आप रेनबो बना दे रहे हो। तो बोले उतना खराब तो नहीं है, वो बात सही है, खराब उतना नहीं है, लेकिन दिखता जरूर है। तो वो ठीक कैसे कर रहा है? लेंस के ऊपर एक और लेंस लगाता है जो उसे काउंटरैक्ट करता है। आपने लेंस लगाया, इससे प्रॉब्लम आया, दूसरा लेंस इसके ऊपर पुचोड़ दिए तो वो उसको थोड़ा ठीक करता है। लेकिन अब आप सोचिए, आप आपका लेंस का अमाउंट डबल कर दिए है। दूसरी बात, आप एक गलती को दूसरे से सुधार रहे हो, मतलब ऑलमोस्ट नॉइस कैंसिलेशन कर रहे हो, और वो परफेक्ट नहीं होता। इसीलिए आप कितना भी हाई क्वालिटी लेंस लीजिए, उसमें हमेशा एबरेशन होगा, कम होगा, बहुत कम होगा, लेकिन होगा। और रहा बात कि हम लोग को उतना पता इसलिए आजकल नहीं चलता क्योंकि रॉ में भी उसका करेक्शन अप्लाई हो जाता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये होगा ही, आप कितना भी हाई तौबा कर लीजिए, ये लॉ ऑफ फिजिक्स का है, इसे आप नहीं छेड़ सकते। आप ग्लास को बदल दीजिए, ये फ्लोराइड एलिमेंट से बनाइए, फ़र्क नहीं पड़ेगा, कम हो सकता है, ज़्यादा हो सकता है, ज़ीरो नहीं होगा। ये तो सिर्फ कलर में बात की है। ये हो गया आपका टू डी, मतलब कि रंग क्यों नहीं मैच कर रहा है। फिर हो गया आपका स्फेरिक एबरेशन। लेंस क्या है? एक मतलब स्फीयर का सरफेस रिप्रेजेंट करता है ना, तो लाइट जो उससे गुजरता है वो किस जगह पे, मतलब सेंट्रल एक्सिस से कितना ऊपर है और कितना नीचे, उस पर डिपेंड करता है उसका डेप्थ कितना है। तो आपका जो इमेज बनाना आप चाह रहे हैं वो कहाँ पे बन रहा है, उसका फोकल क्या है, वो शिफ्ट होता है। मतलब ऊपर वाले लोगों के लिए भैया फोकल थोड़ा सा 2 मिलीमीटर आगे है, नीचे वाले मतलब सेंटर लाइन के जितना पास है उसका 2 मीटर पीछे है। अब आप कहाँ के लिए फोकल रहे हैं, तो जनरली कोशिश किया जाता है इसके बीच में एवरेज कर दो। मतलब अगर मान लीजिए आपका फोकल, आपका जो डेप्थ बन रहा है वो 2 मिलीमीटर है, SENSOR कोशिश किया जाएगा उसके 1.5 में रख दिया जाएगा बीच में।
और रहा बात की उसको ठीक कैसे करें, उसके लिए आप दूसरा फचांग लगाओ, एक क्रोमेटिक लेंस लगाओ, समझ रहे हैं आप? लेंस का प्रॉब्लम आएगा, आप दूसरा लेंस लगा के उसे ठीक करने की कोशिश करोगे। तो ये लॉ ऑफ फिजिक्स लेवल में इसे नहीं छेड़ा जा सकता। लेंस बहुत शार्प होता ही नहीं है। ठंडे दिमाग समझिए, लेंस बहुत शार्प नहीं होता है। अगर कोई फूंक लेता है और कुछ ज़्यादा क्रिस्टोफर नोलन का जाप करने लगता है तो भले वो मंदबुद्धि हो जाएगा, बोलने लगेगा एट के है, सिक्सटीन के है, फिफ्टी के है, वैसा कुछ नहीं होता। लेंस लॉ ऑफ फिजिक्स में अलाउ नहीं करता है कि आप बहुत हाई Resolution जाएं। वो सीधा बोलता है लाइट अगर घुस रहा है, और भी आप लोग देखते ही होंगे लेंस का डायग्राम देखिए, किसी भी ब्रांड के, सोनी में जाइए, नाइकॉन में जाइए, दिखाता ना बारह तेरह एलिमेंट, बारह तेरह एलिमेंट से गुजरने के बाद लाइट की उतनी क्वालिटी नहीं रहती है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। और ये सब फैक्ट लेवल पे, इसे नहीं कम कर सकते, जीरो नहीं कर सकते। तो रहा बात की SENSOR जो है ना कमज़ोर नहीं है, कमज़ोर है आपका लेंस। आप SENSOR तक जाने से पहले ही लाइट की बैंड हो जाते हो, लाइट को पहले ही आप कचोड़ दे रहे हो, तो बेचारा क्या करे वो। तो रहा बात की इसका सोल्यूशन क्या है, जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप में, टेलीस्कोप है, बड़ा है, महंगा है, तो उसमें कैसे किया वहाँ, मतलब हम गरीब लोगों के लिए लेंस है चलो, तो वो लोग कैसे सॉल्व करते हैं ऐसे। अब देख के आपको बड़ा फचांग लग रहा हो भैया ये क्या फचांग है, तो फचांग ज़्यादा नहीं है, वो सिर्फ मिरर है। ठंडे दिमाग से सुनिए, मिरर है, आप लेंस नहीं इस्तेमाल कर सकते। लाइट का रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। रिफ्लेक्शन फर्क नहीं पड़ता वेवलेंथ से, यानी कि आपका लेंस है उस पर लाइट गुजरा, रेड अलग हो जाएगा, ब्लू अलग हो जाएगा, नौटंकी हो जाएगा। मिरर है, कनकेव मिरर है, टुई वहीं आएगा, रेड टुई वहीं आएगा, ब्लू वहीं आएगा, ग्रीन वहीं आएगा, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। रिफ्लेक्शन इसीलिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। ये सारा चीज मिरर से कहता है, एक मिरर उसे फोकस करता है, दूसरा मिरर फिर फोकस करता है। सारा काम जितना भी आपको करना है, ये सारा तिगड़म जो आप लोग करते हैं कि स्फेरिकली आप फोकस करो, फिर एक क्रोमेटिक लेंस उसे ठीक करो, फिर डाइक्रोमेटिक, मतलब जितना तांडव करना है वो सब तांडव मिरर से करते हैं। लेकिन चूंकि लाइट किसी चीज़ के आर पार नहीं जा रहा है, उसकी क्वालिटी, उसकी लॉस जो है बहुत कम होता है। क्योंकि और ये सब लेंस तो चूंकि बहुत हाई क्वालिटी की मिरर जो है बहुत हाई क्वालिटी का है, कुछ एटम थिक्स इन सब के लेयर है, मतलब जो आपका बेरिलियम का मिरर है उसके ऊपर कितना परत लगाया है, जैसे जेम्स वेब टेलीस्कोप में पाँच छः एटम का थिकनेस गोल्ड है बस उसमें, बस। और अगर आप सस्ता टेलीस्कोप भी लेते हो उसमें भी वही रहता है, मतलब उसमें एल्यूमिनियम रहता है, गोल्ड नहीं रहता। लेकिन आप बस वही समझिए कि मतलब कुछ एटम से ज़्यादा कोई इंटरेक्ट ही नहीं करने दे रहे हैं। ये नहीं कि भैया करोड़ों एटम से गुजरो, ना जी ना, एक दो एटम जाओ यू टर्न, तुमको कोलैबोरेशन ये करना ही नहीं, उसको करप्ट नहीं करना है। मतलब उसमें जितना फेज इंफॉर्मेशन है, उसमें जितना डेटा है, लाइट में जो है फिजिकल डेटा, वो सब छिड़ना ही नहीं है। आप उसे ट्विन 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 करो, सीधे SENSOR में डालो, तब जाके आपका टेलीस्कोप ढंग से काम करता है। और फर्स्ट सरफेस मिरर क्या होता है, जहाँ पे आप टच करेंगे रिफ्लेक्शन टच हो जाएगा। क्योंकि हम लोग का जो कांच वाला आप देखते होंगे घर में सेविंग वेविंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, सजने संवरने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसमें क्या होता है, कांच होता है, कांच के पीछे लगाया जाता है रिफ्लेक्शन, फिर से आप रिफ्रैक्शन कर दिए, रिफ्लेक्शन कोई टेंशन नहीं है, रिफ्रैक्शन नहीं।
तो कोई भी बोला एट के इसके आसपास भी अगर कोई बोल रहा है कि भैया इसमें ना ट्वेल्व के है, इसमें ना सिक्सटीन के है, इसमें ना ट्वेंटी फाइव के है, वो फूक रहा है, क्योंकि OPTICS अलाउ नहीं करता। और इसीलिए प्रूफ कहता साहब बताओ, किसी भी ऑप्टिकल इंजीनियर के पास जाके बोलिए हमका ट्वेंटी फाइव के का रिजॉल्विंग पावर चाहिए और हमको लेंस चाहिए, वो जूता लेके चप्पल से मारेगा आपको। तो ये समझना बहुत जरूरी है। ये सब लॉ ऑफ फिजिक्स लेवल पर इसे नहीं छेड़ा जा सकता, कोई भी इंजीनियरिंग कुछ भी कीजिए, इसका सिर्फ एक ही सोल्यूशन है, रिफ्रैक्शन की जगह पे रिफ्लेक्शन में आ जाइए। रिफ्लेक्शन आपका बोलता है भैया हम संभाल लेंगे, वो लाइट का पूरा तिगड़म ज़्यादा हो जाता है, लेकिन पूरा तिगड़म आप कर सकते हैं और लाइट का कुछ नहीं बिगड़ेगा। उसका ट्रांसमिशन ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट रहेगा, जबकि यहाँ लेंस सब में ऑलमोस्ट आप फिफ्टी परसेंट तक यूज़ कर सकते हो। कुछ कुछ में बहुत सारा ग्लास रहता है ना, वो बहुत लॉस हो जाता है उसमें। तो वही समझिए OPTICS का लिमिट है, इसीलिए कि हम एट के, इसीलिए ये आप लोग देखते हो ना मोबाइल में अगर हंड्रेड मेगापिक्सल है तो बड़े camera के पीछे लोग क्यों भाग रहे हैं, उसका लेंस उतना अच्छा नहीं है। और रहा बात की अगर हंड्रेड के हंड्रेड मेगापिक्सल आता है तो कभी भी सैटेलाइट सब में क्यों नहीं लगाते, कारण वही है कि उतना लेंस ही नहीं होता, मिरर लगा के भी तो उतना नहीं जा रहे हैं। तो ये हुआ OPTICS लेयर, ठीक है। ठंडे दिमाग समझिए, लॉ ऑफ फिजिक्स है, नहीं छेड़ा जा सकता। आप काउंटर करेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपका स्फेरिकल एब्रिकेशन होगा ही, उसे आप ए क्रोमेटिक लेंस लगा के ठीक करने की कोशिश करोगे। आपका क्रोमेटिक एबरेशन होगा, उसे ए क्रोमेटिक लेंस लगा के ठीक करने की कोशिश करोगे। आप बस ठीक करने की कोशिश कर रहे हो, फिक्स नहीं कर सकते क्योंकि लेंस है, नहीं तो काम ही नहीं करेगा। तो ये एकदम फंडामेंटल लेयर पे है, और बहुत सारे और भी है, मीन ट्रांसफर फंक्शन है, वो सब की बात की जरूरत नहीं है। आपको ये फंडामेंटल समझना, लाइट को घुसना किसी चीज़ से नहीं पसंद है, रिफ्लेक्शन कराइए, जो आपको करना कीजिए, उसको कोई टेंशन नहीं है। तो ये हो गया OPTICS लेयर। इसीलिए बहुत ज़्यादा Resolution अगर कोई बोल रहा है, फूक रहा है, कुछ science नहीं है वो, बोल रहे हैं रियल वर्ल्ड। अब आते हैं SENSOR में। तो SENSOR में ये समझिए कि सबसे सिंपल चीज़ क्या है, अगर आपका सब चीज़ सेम है, ठीक है, technology सेम है, ये नहीं कि आप कंपेयर कर रहे हो 1995 का फुल फ्रेम SENSOR को कंपेयर कर रहे हो 2024 का एपीएससी से, वो सब नहीं, सब चीज़ सेम मानिए। तो सबसे बड़ा फर्क किससे पड़ता है, साइज से। अब रहा बात यहाँ पे क्या फर्क पड़ता है, आपने साइज बढ़ा दिया, क्या फर्क पड़ता है, स्पेशल Resolution बढ़ जाता है, यानी कि कितना डिटेल आप क्लियरली बना सकते हो। यहाँ पे एक चीज़ समझना पड़ेगा, हम लोग कई बार मेगापिक्सल में थोड़ा खो जाते हैं और पता नहीं रहता है लोगों को कैसे चेक करें कि वो एक्चुअली उतना मेगापिक्सल आ रहा है कि नहीं। बहुत सिंपल सोल्यूशन है, कुछ भी ऐसा ले लीजिए, जैसे ये इलेक्ट्रॉल का पैकेट है, इसका फोटो खींचिए दूर से और देखिए कि कितना छोटा नंबर आप पढ़ पा रहे हैं। तुरंत अखबार, अखबार इसके लिए बहुत अच्छा रहता है क्योंकि उसमें बड़ा फॉन्ट रहता है, छोटा फॉन्ट रहता है, बहुत छोटा फॉन्ट रहता है। आप उसको एक फिक्स दूरी पर रख लीजिए, जैसे कि 10 फीट की दूरी पर रखिए या 3 मीटर की दूरी पर रखिए और उसका फोटो खींचिए। देखिए आप 24 मेगापिक्सल का camera से कीजिए, 12 मेगापिक्सल का camera से, आजकल मिलेगा कहाँ, बट मान लीजिए 24 मेगापिक्सल से कीजिए, 48 मेगापिक्सल से कीजिए, 60 मेगापिक्सल से कीजिए, बहुत ज़्यादा झटका लगेगा आपको करने के बाद। ये भाई उतना आ नहीं रहा है, आपका फाइल साइज बड़ा हो जा रहा है, आपका file size 12 megabyte file size से हो जाएगा आपका 60 मेगाबाइट फाइल साइज पे, लेकिन उतना Resolution नहीं है। इसीलिए बोला इस तरह कुछ भी, कुछ भी अखबार लीजिए, कॉमिक्स लीजिए, जिसमें खूब सारे फॉन्ट्स हों अलग अलग साइज का, या ये, ये सब बड़े बड़े फॉन्ट्स हैं, पढ़ने की कोशिश कीजिए, फोटो कीजिए, फोकस कीजिए, कीजिए।
तुरंत पंद्रह मिनट में आपको समझ में आएगा कि Resolution तो है ही नहीं, नंबर बड़े है, Resolution नहीं है। तो क्या कहेंगे अगर हम लोग पढ़ पाते हैं उसको, तो कहेंगे स्पेशल Resolution है, पिक्सल की बात नहीं हो रही, क्या एक्चुअली पढ़ सकते हो कि नहीं। तो स्पेशल Resolution बढ़ाने का एक ही तरीका होता है, SENSOR बढ़ा कर दो। तो जैसे ये हो गया आपका आर ई एल एफ छोटा सा, और एक हो गया दादाजी आर ई जो अमीर लोग के लिए है। वो इतना अमीर है कि उसको आप खरीद भी नहीं सकते, कोई भी नहीं खरीद, क्रिस्टोफर नोलन भी नहीं खरीद सकता क्योंकि एलेक्सा बेचता ही नहीं है, वो सिर्फ रेंट पे अलाउड है। वो है एलेक्सा 65, बड़ा SENSOR है। और ये समझना बहुत ज़रूरी है कि पता नहीं किसी कारण से बीच रास्ते में कुछ लोग कुछ ज़्यादा फूक लिए, और इस पर क्रिस्टोफर नोलन का बहुत बड़ा ज़रूरत है, क्योंकि पहली बात वो मार्केटर बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी मार्केटिंग करता है, टॉप क्वालिटी, नो डिस्कशन बात। उसको आईमैक्स पसंद था, उसने उस पर खर्च किया। अब रहा बात कि उसने पूरी दुनिया को मूर्ख बना दिया कि भैया फिल्म ना मैजिकल Resolution होता है, ऐसा नहीं है। ये मतलब हम लोग थोड़ा पिछले, अगर मैं चूंकि फिल्म यूज़ कर चुका तो मुझे पता है, और जो लोग भी यूज़ करते हैं आ जाते हैं थोड़ा देर में, अच्छा ये है। जैसे ये फिल्म के बहुत सारे फॉर्मेट थे, आप लोग को पता होगा एट मिलीमीटर स्कूल के टाइम में, आ, मेरा थर्टी उम्र है तो उस टाइम में शुरू शुरू में प्रोजेक्टर आपको थोड़ा दिन के लिए मिला होगा। सिक्सटीन मिलीमीटर ये सब हैंडीकैम जो डिजिटल हैंडीकैम से पहले ये सब आता था, सिक्सटीन मिलीमीटर का, एट मिलीमीटर, सुपर सिक्सटीन ये सब आता था। और क्वालिटी कैसे जानते थे? बड़ा हो भैया ये सब तो ठीक है, थोड़ा बड़ा चाहिए 35 मिलीमीटर में आओ, और बड़ा चाहिए 70 में आओ, और बड़ा चाहिए आईमैक्स में आओ। तो भैया ये क्यों है? समझिए नेगेटिव है तो ये क्यों चाहिए? सब बड़ा सरफेस है, वो स्पेशल लाइट को आप जितना कंटोर्ट करते हैं कि भैया तुम लाइट हो तुम बेंड करो, वो उतना भद्दा हो जाता है, उसका क्वालिटी खराब हो जाता है। आप उसे फैलने देते हो कि भाई तुम जाओ फैलो, तो फैलने से क्या फ़ायदा होता है? जैसे मान लीजिए कोई ब्राइट स्पॉट लीजिए, ठीक है, जैसे ये SENSOR लिखा हुआ है, ठीक है, ये क्या है? एक ब्राइट स्पॉट है। ये ब्राइट स्पॉट एक छोटे SENSOR में कितना फैल रहा है, ठीक है, और वही एरिया को, वही चीज़ आप जैसे पीपीआई यानी कि पिक्सल पर इंच लीजिए, वही पिक्सल पर इंच को आप एक बड़े SENSOR में एपीएससी की जगह फुल फ्रेम में डालिए, वो कितने पिक्सल में फैल रहा है, वो ज़्यादा फैल रहा है। सेम ये पिक्सल लेवल पे अगर आप बात करोगे, सेम नॉइज़ है, सेम डायनेमिक रेंज है, लेकिन वो लाइट फैल जा रहा है, तो एक पिक्सल, अरे हमारे पास लाइटनेस है, दूसरा पिक्सल मेरे पास ट्रांजिशन डेटा है, वो स्पेशल Resolution सुधार देता है। नेगेटिव के केस में हम लोग काफ़ी बड़ा हो जाता है, जैसे कि सबसे बड़ा नेगेटिव जो क्वालिटी का यूज़ किया जाता था वो स्पाई प्लेन में यूज़ होता था। ये यूट्यूब का है एग्जाम्पल, इतने मोटे-मोटे रील आते थे, तब जाके उसमें ऐसा होता था कि एक्चुअली दिखा पाते थे सोवियत यूनियन को, सर ये यहाँ मिसाइल क्यूबा में क्यों है आपका, वो उसी के चलते हुआ है। तो बात वही समझिए सब, और ये सब सैटेलाइट में भी डाला जाता था। तो जो लोग उतना खर्च कर रहे हैं वो डिजिटल में क्यों कूद गए अगर नेगेटिव में वैसा कुछ नहीं है? बात वही है कि जहां उस साइज का अगर आप डिजिटल SENSOR बनाएं, डिजिटल SENSOR नेगेटिव को जूता चप्पल मार के हटा देगा। इसीलिए आपका नेगेटिव जो है एट मेगा, ये एट मिलीमीटर का जो होता था उसका एट मिलीमीटर लीजिए वर्सेस एट मिलीमीटर जो आपको गोप्रो में मिलेगा या आपके मोबाइल फ़ोन में मिलेगा, सरफेस एरिया के मामले में वो ब-, कई गुना बेटर है। वो बस हम लोग को मार्केटर लोग एकदम मार्केटिंग करती है फिल्म का है, फिल्म लोगों को पसंद इसलिए आता है कि उसका लुक एंड फील अच्छा है, इसलिए नहीं कि उसका स्पेशल Resolution, मतलब Resolution नहीं है उसमें, नॉइज़ है, ऑर्गेनिक फील है, वो आपको पसंद है, बल्ले बल्ले। मैजिक Resolution नहीं है उसमें, ये नहीं है कि ओ जी ना मैं इसका फोटो खींचूंगा ना, इसमें जूम कर लूंगा ना, इसमें दिख जाएगा, कुछ नहीं दिखेगा। ट्राई कीजिए, मैं एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ।
तो अब वही आप लोगों ने मेरा वीडियो देखा ही होगा, मैं सेवन ये आपका मीडियम फॉर्मेट में यूज़ किया हूँ तो पता है नहीं होता है ऐसा कुछ। तो डिजिटल SENSOR जो है 2000 में क्रॉस कर चुका था कि नेगेटिव से कितना कर सकते हैं। थोड़ा टाइम लगा उससे सस्ता होने में, और 2010 तक में तो मतलब कुछ भी नहीं बचा था। बोले बड़े वाले SENSOR आने में टाइम लगे, लेकिन जहाँ बड़े बड़े SENSOR आ गए जो कि मीडियम फॉर्मेट में आने लगा था, हैसलब्लैड के जो पीछे नेगेटिव ब्लैक्स लगते हैं उसको हटा के डिजिटल लगाने लगे, 100 मेगापिक्सल 50 मेगापिक्सल, वो वहाँ पे बीट कर दिया था कि कुछ भी नहीं बचा। तो आज के टाइम में जब आप SENSOR की बात कर रहे हो ना कि SENSOR है, तो SENSOR में कमी नहीं है। कोई भी camera लीजिए आप, सस्ता से सस्ता लीजिए, महंगा से महंगा, SENSOR में कमी नहीं है। कमी है उससे पहले जो लगता है, यानी कि उसका साइज़ का, वो फिजिकल चीज़ उसका कुछ नहीं कर सकते, साइज़ से लिमिटेड होता है। दूसरा OPTICS से, क्वालिटी लेंस नहीं लगाते, यानी कि जो लेंस का एमटीएफ अच्छा है, आप बोल रहे हैं ना, आप एक बार टेस्टिंग करो कि भैया थोड़ा हम ट्राई करते हैं, वो एक ख़राब एमटीएफ लेंस लेके एक high quality MTF lens लेके एफटीएफ ये मीन ट्रांसफर फंक्शन जो है उसका आपको लिखा रहेगा कि इसका एमटीएफ 80 है, इसका 90 है, कि इसका अच्छा है, वो आप देख सकते हो। आप कंपेयर करो ऐसे करें तुरंत समझ में आने लगा, अच्छा कहने को आप ले सकते हो 45 मेगापिक्सल का camera, SENSOR है 45 मेगापिक्सल, डिजिटल फाइल है 45 मेगापिक्सल का, बस डेटा नहीं आएगा। क्यों? वो लेंस ही नहीं आने दे रहा। तो सबसे बड़ा कमजोरी लेंस ये SENSOR का होता है आपका साइज, अगर वो छोटा है कितना भी हाई तौबा कीजिए नहीं काम करेगा, और OPTICS, ये दो का सबसे बड़ा लिमिट है। अब रहा बात की यही SENSOR मतलब सोनी सेमीकंडक्टर अलग कंपनी है compare to Sony Alpha. Sony Alpha है जो camera सब बनाता है, तो सोनी सेमीकंडक्टर सेम SENSOR दोनों को देता है, अ, कि मतलब सोनी का वेगस लाइन को भी देता है, सोनी का अल्फा लाइन को भी देता है। तो वेगस का अच्छा आउटपुट क्या आ जाता है? ये आता है दूसरा पाथ टू वीडियो, यानी कि SENSOR से जो डेटा निकल रहा है, जैसे ये सब आर से जो डेटा निकल रहा है वो कितना कंप्रेस करने के बाद आपके पास आ रहा है। यहाँ पे समझिए कि आपका सेंस मोबाइल फ़ोन के कंपेयर में करें तो अगर 10 किलो आपका SENSOR निकाल रहा है डेटा, मोबाइल फ़ोन आपको 10 ग्राम देता है। ये सब कोशिश करते हैं कि अगर 10 किलो निकल रहा है तो एटलीस्ट 5 किलो तो फाइल में पहुंचा दें। वही दिक्कत, इसीलिए सिनेमा camera का आउटपुट उतना महंगा होता है, उसमें उतना एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर लगाना, उतना उसमें मेहनत करना कि उतना फाइल को उतना हाई स्पीड पे ये कर सकें, सेव कर सकें, बहुत तिगड़म हो जाता है। इसीलिए पहली बात, नेगेटिव कोई मैजिक नहीं है। हम लोग पूरे रास्ते से गुजर चुके हैं, पता नहीं कहाँ से सब लोग के अरे नेगेटिव में बहुत Resolution है, कुछ नहीं होता है। छोटा नेगेटिव है कचरा ही होगा। खुद ट्राई कीजिए, खुद नेगेटिव से फोटो खींचिए, खुद नेगेटिव बोल रहे ना, और लिखा हुआ चीज़ कीजिए जहाँ पे आप एक्चुअली कंपेयर कर सकते ओ। तो बहुत लोग कहते हैं अरे मैं अच्छा स्कैनर से स्कैन करूँगा, इसलिए सर वो मैजिक नहीं है। नहीं तो हम लोग एट में एट एम से क्यों ये बोल रहे ना सेवेंटी एम एम बनाने का क्यों, सेवेंटी एम तो नाइनटीन सेवेंटी से बना हुआ है। तो कॉन्टेक्स्ट वही है, नेगेटिव मैजिक नहीं है और SENSOR बहुत आगे चल चुका है। दूसरी बात, SENSOR अगर खराब परफॉर्मेंस दे रहा है तो उसमें तीन चीज़ का सबसे बड़ा हाथ होगा। सबसे पहला, उसका साइज छोटा है, कुछ नहीं कर सकता वो। OPTICS खराब है, सही में कुछ नहीं कर सकता। और डेटा पाथ जो है, जो उसे आउटपुट निकल रहा है खासतौर पे वीडियो के लिए, वो क्या करे, वो करे क्या? अगर वो बोल रहे हैं वो 10 किलो का आपको डेटा दे रहा है कि लो इस डेटा से निकालो अपना काम, और उसको आपको 1 ग्राम आपका फ़ोन दे रहा है आपको बाहर, क्या होगा? तो ये फंडामेंटल लेवल पे है, ये कभी नहीं बदलने वाला है, ना आज बदलेगा ना दस हज़ार साल बाद बदलेगा। और बोलेंगे दस हज़ार साल बाद क्या होगा कैसे पता, वो सेम लॉ पे चलेगा, लॉ ऑफ फिजिक्स नहीं चेंज होगा। उस टाइम में भी रहेगा कि लाइट को इतना में कंटोर्ट कर रहे हैं वर्सेस इतना में कर रहे हैं। अब मान लीजिए कोई बेटर technology बना लेता है कि कंटोर्ट करने में नुकसान कम होता है, गारंटी दे सकते हैं कि उसको बोले ठीक है ये technology बना ना, बल्ले बल्ले। मेटा मटेरियल के बारे में लोग बात करते हैं कि नया नेक्स्ट जनरेशन लेंस हो सकता है, चलो ठीक है, उसको ही बोल दीजिएगा कि अच्छा एक काम करो कम मोड़ो तो क्या होगा, बोलेगा कि भैया तब तो हम 99% आ जाएंगे। वही समझ रहे हैं, इसीलिए ये लॉ ऑफ फिजिक्स नहीं ब्रेक होगा। अब बात करते हैं ए आई वर्सेस आई। तो यहाँ पे समझना बहुत ज़रूरी है कि आप और हम लोग जो है ना फोटो एक्यूरेसी के पीछे नहीं भाग रहे हैं। ठंडे दिमाग से समझिए, आपको फोटो के लिए कोई फोटोग्राफर के तौर पे पैसा दे रहा है कि भैया ये लो तुम पैसा लो, ये मेरे घर में शादी हो रहा है उसका फोटो खींचो। वहाँ पे लोग नहीं बात कर रहे हैं कि हमको एक्यूरेट दो, इसका एकदम स्किन टोन एक्यूरेट दो, उसको कोई लेना देना है। उन लोगों को प्लीजिंग चाहिए कि भैया अच्छा लगे फोटो, ठंडे दिमाग से समझिए, अच्छा लगे। आप सिनेमा खींच रहे हो, आप ग्रंजी लुक देना चाहते हो, वहाँ वो एक्यूरेट नहीं है लेकिन आप ग्रंजी देना चाहते हो, आप दे रहे हो। कॉन्टेक्स्ट समझिए, आपको पैसा किस चीज़ का मिल रहा है, आपको प्लीजिंग इफेक्ट का पैसा मिल रहा है। और वहीं पे समझिए हम लोग को रियल नहीं चाहिए कि एकदम एक्यूरेट है, चेहरा ऐसा दिख रहा है, क्योंकि आप ये, ये मॉडल्स लोग के साथ होता है खासतौर पे, इसीलिए मॉडल लोग को बहुत जल्दी ये रिटायर करवाना पड़ता है, 25 साल में ही रिटायर कर देते हैं, क्योंकि चेहरा फट रहा है। तो आप और हमें क्यों नहीं दिखता? बात है आप और हम लोग कितना मेगापिक्सल पे देखेंगे, बहुत हुआ तो 24 मेगापिक्सल, और जनरली आप फोन में देख रहे हो वो 12 मेगापिक्सल का फाइल रहता है। और खींचते किससे हैं? फुल फ्रेम से। और मॉडल सबका किससे खींचा जाता है? हाई लेवल का मीडियम फॉर्मेट से। ऐप बड़े बड़े फटे होते हैं, उसमें दिख जाता है आपका ये, ये होंठ का जो क्रैक्स है ना वो दिख जाता है, तो वो सब छिपा नहीं सकते, उसका मेकअप से, मतलब आप मेकअप कर दोगे छिप जाएगा, लेकिन वो दिखने लगेगा कि भैया मेकअप किया हुआ है, इसीलिए वो सबको बहुत जल्दी रिटायर करना पड़ता है। वो मतलब एकदम स्किन का सारा इंपरफेक्शन उखाड़ के निकाल देता है। एल आप पाउडर करोगे, ब्रशिंग के लिए उनका खास ब्रश आता है, और एच डी मेकअप किट होता है। ये बहुत बड़ा झटका लगा था दुनिया को कि न्यूज़ एंकर सब लोग जो थे तो three sixty P, four eighty P के ज़माने में से एक एक जो फुल एच डी में ट्रांसफर किया गया 2008 के आसपास में, मेकअप आर्टिस्ट को पकड़ पकड़ के लोग मारे। भैया आपको ब्रश दिख रहा था कि ब्रश स्ट्रोक आप किए हो यहाँ पे अच्छा से नहीं हुआ है, ब्लेंड नहीं कर रहे थे, बाद में जाके मेहनत करना पड़ा कि भैया अच्छा से ब्लेंड करो नहीं दिख जाता है। और सोचिए उससे 10 गुना बुरा होता है जो मॉडल लोग के साथ होता है, क्योंकि उनको बोला ये बड़े बड़े SENSOR हैं, तो खोद के निकाल देगा आपका डिटेल, लेंस बड़ा बड़ा, SENSOR उससे भी बड़ा बड़ा, सारा डिटेल निकाल देता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर आपको एक्यूरेट चाहिए कि नहीं सर मेरे को साइंटिफिकली दिखाओ, तो आप परफेक्टली मैच के पीछे भागोगे। यानी कि जैसे ये हबल का रिप्लेसमेंट है, हबल एक एक्चुअली टेलीस्कोप नहीं है, वो स्पाई सैटेलाइट था जो बचा हुआ था, उसे उन्होंने हबल बना दिया। फिर वो हबल रिटायर अब होने पे है तो दूसरा एक बचा हुआ स्पाई सैटेलाइट था, अमेरिका उसको ज़्यादा स्पाई सैटेलाइट बचा हुआ है, दो ठो बचा है एक्चुअली, वो उसमें से एक ठो को ये बना रहे हैं, नाम आप बताइए इसका क्या नाम है। तो इसका वही है, same optics, exact same optic path है, बस उसमें SENSOR ब्लॉक बड़ा कर दिया है, ये बड़ा SENSOR है। अब आप देख रहे हैं बड़ा SENSOR है, इतना बड़ा साइज का SENSOR है, और एक एक ब्लॉक जो है फुल फ्रेम साइज का है, तो उसका के कितना होगा?
एग्जाम्पल दे देते हैं, जैसे आपका फोर के तो आजकल फोर के से नीचे मिलता ही नहीं, आपका तो सब छोटा छोटा सिक्स के चला जा रहा है, ये कितना है? टू के। आप गूगल कर सकते हो, पार्ट नंबर खोज सकते हो, कौन कंपनी बना रही है, कौन बेच रहा है, आप खोज सकते हो। सिर्फ two K, take it and go, take it and go, उससे ज़्यादा कोई देंगे ही नहीं। वो सोचिए जबकि एकदम परफेक्ट ये मिरर सिस्टम है, मिरर से आ रहा है, मिरर से ये हो रहा है, फोकस हो रहा है, फिर एंड पर जा रहा है, एंड में एक जगह पे बस ये फैलाने के लिए लेंस इस्तेमाल हो रहा है। लेंस इसमें है ही नहीं बहुत। और ये ये तो मतलब सस्ता है, स्पाई camera है, बचा खुचा कबाड़ से बना रहे हैं। जेम्स वेब में इसीलिए लेंस एकदम नहीं है, वो शुद्ध बनाना था कि भैया हमें अच्छे से बनाना है, टका कमी नहीं है, दस बिलियन डॉलर लगाएंगे तो उसको अच्छे से बनाए। इसमें थोड़ा सस्ते में निपटा दिए, तो सस्ते में निपटा दिए इसलिए एक लेंस है, नहीं तो इसमें भी लेंस नहीं डालते। लेंस आप एकदम नहीं डालना चाहोगे, वरना टू के टू के लिमिट नहीं कर, नहीं कर रहा है सर, वो शुद्ध बैलेंस्ड है। टू के वो ले रहा है, ये मिरर का सेटअप आपको टू के दे दे रहा है, तो वो आप करोगे अगर आपको एक्यूरेट चाहिए कि नहीं सर मेरे को एक्यूरेट, जैसे मान लीजिए कई बार आप हो सकता है कि मैं क्या मैं ये फॉरेस्ट्री की Photography लेना चाहते हैं, आप उसको मैगजीन के लिए लेना चाहते हो, करो जो करना है, साइंटिफिकली करना चाहते हो। सब लोग बोले भैया ये लेंस से तो लेंस आप मुंह खोले जूता लेके मारा जाएगा आपको, लेंस होना नहीं है, मिरर होना है। तो ये समझना बेहद ज़रूरी है। आपको आईमैक्स इसलिए लोग नहीं यूज़ करते कि वो एक्यूरेट है, एकदम रियलिस्टिक है, वैसे नहीं, प्लीजिंग है, आपको अच्छा लगता है, प्लीजिंग है, आपको अच्छा लगता है, उसी के लिए आप पैसा दे रहे हो, खुश रहो, लेकिन साइंटिफिकली नहीं है। ये तो समझिए। और हमेशा SENSOR का सबसे बड़ा, डिजिटल SENSOR का सबसे बड़ा लिमिट होता है उसका आउटपुट निकलता नहीं है। जैसे ये camera अभी बहुत पॉपुलर हो रहा है कि डिजिटल camera आईमैक्स का क्वालिटी कैसे दे रहा है, इसमें कुछ ऐसा खास बात नहीं है, SENSOR भी इन्होंने खुद का नहीं बनाया, तो कैसे कर दे रहे हैं, इससे पूरा डेटा निकाल दे रहे हैं, डेटा कंप्रेस नहीं किया जा रहा है। टेन गीगा बाइट पर सेकेंड का डेटा आउटपुट आ रहा है। सर्वर चाहिए उसको स्टोर करने के लिए, ये समझना बहुत ज़रूरी, बहुत ज़्यादा डेटा पाथ है। और हमको पता भी नहीं है, एस एस डी भी उतना राइट स्पीड नहीं दे सकता आपको, मतलब लिटरली आपको दो या चार एस एस डी इस पर रखना पड़ेगा, क्या बोलते हैं, रेड में रखना पड़ेगा, तब जाके आप इसको डेटा पचा पाएंगे ऑप्टिकल से वो भी। तो ये एक बहुत बड़ा समस्या है, आपको समझना पड़ेगा कि SENSOR में कमज़ोर कड़ी नहीं है, कमज़ोर कड़ी है कि भैया उससे डेटा निकल नहीं रहा। और यहाँ पे एक दूसरा कमज़ोर कड़ी आ जाता है कि आपका SENSOR का तो लिमिट बता दिया, आप यही मेरा camera ले लीजिए, सेम SENSOR मैं निकाल सकता हूँ इससे, उसके पीछे पूरा एकदम कंप्यूटर लगा सकते हैं, सर्वर लगा सकते हैं, भैया पूरा डेटा दो, आउटपुट ऐसा आएगा कि वाह। आप लोग जैसे बोलते हैं ना फोर के चाहिए, एट के चाहिए, भैया अभी तक कुछ साल पहले तक आ, सारे पिक्चर टू के से ऊपर मास्टर नहीं है। टू के क्या है, फुल एच डी है, फुल एच डी बस थोड़ा सा ऊपर नीचे एक्स्ट्रा पिक्सल है, टू के में मास्टर हुआ। आई मैक्स में ये पिक्चर है आपको ओपनहाइमर कुछ नहीं है, वो फोर के है, कैसे पता है? उसको मास्टरिंग यानी जो फाइनल फाइल जिसमें सी जी आई लगता है, सारा चीज़ फाइनलाइज किया जाता है, वो डिजिटल स्कैन पे किया जाता है। आप नेगेटिव लिए उसको स्कैन करोगे, फिर उसे कंप्यूटर में करोगे, वो, वो कितना बड़ा फाइल होता है, वो फोर के फाइल होता है। फिर वो फोर के फाइल को प्रोजेक्टर में डाला जाएगा, लेजर प्रोजेक्टर में, वो प्रोजेक्ट करेगा फिल्म नेगेटिव पे, फिर एक्सपोज करेंगे, फिर वो भेजा जाएगा सबको। तो जो बहुत लोग अरे सिक्सटीन के है, सेवनटीन के है, लाइक सर आपको, आपको मार्केटिंग अच्छा से पकड़ लिया, उससे तो कुछ नहीं है। अब बोल रहे ना कि साइंटिस्ट के सामने आप मुंह खोल के बोले कि हमको एटीन के दे रहा है आईमैक्स, और जूता लेके चप्पल से मारेंगे।
वही बोल रहे हैं, हाई क्वालिटी आपको चाहिए तो आपको SENSOR का सारा डेटा निकालना है। और एआई के पास ये बेनिफिट है, यहीं पे सब लोग पिट रहे हैं अभी कि आपका मोबाइल फ़ोन का जो SENSOR है वो भी बहुत डेटा निकाल रहा है, लेकिन वो डेटा दे नहीं सकते, उतना बड़ा मेमोरी है नहीं आपके में, तो करता क्या एआई को दे देता है, एआई उसे क्रंच करता है। और एआई चूंकि रॉ डेटा पाथ में है, इसीलिए देखिए एआई को हमेशा ऑलमोस्ट वहीं लगाया जाता है जहाँ पे आपका सिग्नल प्रोसेसिंग है। एसओसी का कभी ब्लॉक डायग्राम देखिएगा, देखिए सिग्नल प्रोसेसर वहीं पे ऑप्टिकल एआई डाला जाता है, उसको लेटेंसी को बोला उतना बड़ा डेटा पाथ आप बना भी नहीं सकते, तो उसको एकदम डेटा आया इसको तुरंत एआई को दे दो, तब एआई क्रंच करता है और तब वो हमें वो देता है जो हम देखना चाहते हैं। जैसे कि अगर आप वो बंदे का फोटो देंगे ना, वो बंदे का फोटो देंगे भाई बंदा कैसा लग रहा है, तो भाई देखा भाई बंदा यहाँ क्रोस फीट कहते हैं, यहाँ पे जब आपका तीन ठो लाइन बन जाए ना उसे क्रोस फीट कहा जाता है, मेकअप टर्म है। तो क्रोस फीट वो देख लेगा भाई क्रोस फीट अच्छा नहीं लगेगा इसको, एक काम करो उसे सटली हटा दो, सिर्फ वो हटाएगा। आप लोगों के भाई हम तो जवान लग रहे हैं भाई, अपने तो सॉलिड लग रहे हैं भाई, मतलब कि बाल में देख रहा है यहाँ स्किन सब जैसे मान लीजिए चमकने लगेगा, वो देखेगा भाई काम करो उसका टोन कर दो, हटाएगा नहीं क्योंकि वो तब फेक लगने लगेगा, उस टोन डाउन कर देगा। जैसे कि आप शुद्ध देखिएगा तो अरे भैया स्किन कलर दिख रहा है, अशुद्ध देखिएगा जो एआई दे रहा है वो बोलेगा भैया इसको टोन डाउन कर देते हैं ना, थोड़ा ग्रे कर देते हैं, थोड़ा सा लाइट डार्क कर देते हैं, तो आपको पता नहीं चलेगा। तो ना सिर्फ छोटा छोटा ऐसा खूब सारा छोटा चाहिए कि फोटो लग रहा है भाई अपने तो सॉलिड लग रहा है, और आप पैसा दोगे उसके लिए। तो वही बोल रहे हैं, ये सब का फैक्ट है कि हमें खुश होना है, साइंटिफिकली नहीं है, स्पाई सैटेलाइट नहीं है कि भैया एग्जैक्टली बताओ कि क्यूबा में कहाँ मिसाइल रखा है, कहाँ फोड़ना है, वो इसका काम नहीं है। और वही बोलिए आप आर्ट के लिए पैसा दे रहे हैं, science के लिए नहीं। इसीलिए बहुत ज़्यादा कंफ्यूज मत हो जाएगी कि कितना है, कितना कंप्रेशन है। फोर के से ऊपर आप बहुत सीरियस बेमतलब में पहुंच रहे हो, एट के पे आप वहां पहुंच गए हो जहां कोई मत, खास मतलब नहीं है। मतलब अगर आपको शुद्ध फोर के मिल जाए आप खुश रहेगा, एट के बहुत रहेगा। और ये एटीन के वो सब बस बड़ा है और कुछ है नहीं उसका, क्योंकि बोल रहे हैं वो एटीन के जो ब्लैक मैजिक उतारा है वर्सेस नाइन के ये जो camera का है, ये नाइन के बेटर है। क्यों बेटर है? क्योंकि ये पूरा SENSOR का डेटा निकाल, SENSOR बड़ा भी है और पूरा डेटा निकाल के दे दे रहा है। तो ये समझना आपके लिए बेहद ज़रूरी है Resolution के बारे में कि उसके पीछे एकदम नहीं भागे। It's about art not science. आपको फील कैसा हो रहा है। अगर आपको science चाहिए, लोग बोले ना, आप लेंस बोलिए लोग मारेंगे। आपको मिरर इस्तेमाल करना है, आपको बहुत लो Resolution सिस्टम बनाना है ताकि बेस्ट क्वालिटी मिल सके और बड़ा हो सके, जितना बड़ा हो सके। तो ये एक फैक्चुअल लेवल पे ये सब कभी नहीं बदलेगा। इसीलिए आईमैक्स का मार्केटिंग जो किया गया है, क्योंकि ऑब्वियसली वो मार्केटिंग गिमिक है, साइंटिफिक नहीं है। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन इसके बारे में, Resolution का Hype जो अभी चल रहा है इतना। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने में, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे तो शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखे, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने फिर दिखा जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।